दिल्ली जल संकट पर बड़ा खुलासा, मुसलमानों को पानी दे रही kejriwal सरकार, हिंदुओं को नहीं। हिंदू इलाकों का पानी रोककर मुस्लिम इलाकों में सप्लाई की जा रही है। अल्लाह कॉलोनी को दिया जा रहा है पानी, आईपी एक्सटेंशन का पानी।
दिल्ली में पानी का जो भयानक संकट है उसका सबसे बड़ा कारण है कि इसको डिस्ट्रीब्यूट कुछ खास इलाकों में किया जा रहा है और बाकी दिल्ली का पानी रोका जा रहा है। आपको पानी की जितनी भी प्रॉब्लम के वीडियो दिख रहे हैं, ये गोविंदपुरी जैसे इलाकों के, देवली के, संगम विहार के, यमुना विहार के, भजनपुरा के, राजेंद्र नगर के, आनंद पर्वत के, बाहरी दिल्ली के, इन इलाकों के। लेकिन आपको सीलमपुर का, जाफराबाद का, सीमापुरी का, ये पुरानी दिल्ली का, जामा मस्जिद का, यहाँ पे पानी की प्रॉब्लम का वीडियो नहीं है, क्योंकि ये दिल्ली सरकार, kejriwal सरकार पानी के डिस्ट्रीब्यूशन को धर्म के आधार पे कर रही है। मौजपुर का, यमुना विहार का, भजनपुरा का, गोकुलपुरी का पानी सीलमपुर के लोगों को दिया जा रहा है, सीमापुरी के लोगों को दिया जा रहा है, बाबरपुर के लोगों को दिया जा रहा है, वो भी उनकी खास बस्तियों में खाली, जहां पर मुस्लिम इलाके हैं। ओखला में पानी दिया जा रहा है और आपका पटपड़गंज का पानी अल्लाह कॉलोनी की तरफ दिया जा रहा है, त्रिलोकपुरी का पानी रोका जा रहा है, राजेंद्र नगर का, आनंद पर्वत का, करोल बाग का पानी जामा मस्जिद और मटिया महल के इलाकों में एक्स्ट्रा सप्लाई की जा रही है। ऐसा क्यों किया जा रहा है? पानी भी धर्म के आधार पर दिया जाएगा क्या? आपको बकरीद के लिए स्पेशल पानी की व्यवस्था करनी है, वो आप करिए, लेकिन इस प्रकार से धर्म के आधार पर पानी का बंटवारा किया जा रहा है दिल्ली के अंदर, और ये, ये ठीक नहीं है। मैं kejriwal के मंत्रियों से ये कहना चाहता हूं और उपराज्यपाल महोदय से भी कहना चाहता हूं कि इसकी जांच की जाए कि क्या खास धर्म के इलाकों का पानी रोककर एक खास इलाके में भेजा जा रहा है। और दिल्ली में पानी की उपलब्धता की समस्या नहीं है, थोड़ी बहुत गर्मी में जो होती है उतनी तो है ही, लेकिन ऐसा नहीं है कि इलाके के इलाके सूखे हो जाएं, लोगों को पीने तक का पानी ना मिले। kejriwal सरकार मुस्लिम इलाकों में पानी की व्यवस्था कर रही है, हिंदू इलाकों का पानी रोककर, और इसकी जांच भी होनी चाहिए और धर्म के आधार पर पानी का बंटवारा तुरंत रुकना चाहिए।
અમારી તમામ માહિતીથી અપડેટ રહેવા માટે જોડાયેલા રહો S9news સાથે.